हेलो फ्रेंड वेल्कम बैक टो मारे टूज चैनल गार्णी विदा पुर्वा कैसे आप सब दो हाज मैं वाइट का नेर की रिपोर्टिंग करूंगी आप देख सकते हैं इसमें कलियां तो बहुत हैं पर फूल नहीं आ रहे हैं और इसमें बैने थोड़ा 70 की कटिंग भी लग देना है कि एक दिन पहले पौदे में पानी नहीं देना है बहुत आसानी से देखे कितने आसानी से निकाल आया कोई परिशानी नहीं हुई पौदे को मैंने चेना नहीं बिल्कुल और कमला भी देखिए एकदम साफ सुत्रा जड़े देखिए यही रिजन था कि रूट और अभी आप लोग भी प्रूनिंग कर सकते हैं पौदों को क्योंकि बारिश का मौसम है और पौदे बहुत आसानी से ग्रो कर जाते हैं जड़े देखिए इसके मैं इसमें कि आदी मिट्टी निकाल दूँगी काफी बड़ी बड़ी जड़े हो चुकी है थोड़ी बहुत में जड़ को छोड़कर थोड़ी बहुत जड़ों को प्रूण कर दूंगी कटाई चटाई कर दूंगी मैं और मिट्टी बहुत अच्छे से ग्रो कर गई हैं तो इनको मैं दूसरे पौट में लगा दूंगी आप देखिए मैंने मिट्टी काफी निकाल दिया है बाहर अब मैं इसको यह जो है 70 की कटिंग से इनको भी लगाऊंगी अब और उसी गंबले में मैं लगा रहे हैं मैंने पौट चेंग नहीं किया है यह देखिए उसमें तोड़ा समयने से छेट ढब दिये थे और यह गार्डन का कच्रा है जो पौधे में कटाई चटाई करती हूं इसे अब एक लेयर मिठी डालूंगी मैं एक लेयर मिठी डालने के बाद इसमें मैं पौधा रख दूंगी और मिठी फिल कर दूंगी नॉर्मल पॉटिंग मिक्स है जो हम और भी पौधों में यूज करते हूं उसी को मैंने पहले से बना कर रख लेती हूं बारिशाने के पहले मिट्टी खाद सबसुखा करके दप्त में झाले ताकि बारिस में थोड़ा खाद भी घईली होजाती, मिट्टी भी घईली मिलती है, देखे, पूरा गंबले को मैंने फिल कर लिया, आप हम चिक करेंगे कि हमारे मिट्टी वेल्डंест है कि नहीट, देखिए पानी डालने के बाद पानी बहुत आसानी से बाहर निकल गया है मिट्टी वेल्डन होनी चाहिए और ये देखिए ये मैंने 70 की जो कटिंग से उनको भी लगा लिया है और गार्डन में काम करते करते कब साम हो गई पता ही नहीं चला है